Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे दोस्तों बिहार शिक्षक भर्ती संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट्स की। आज फिर से बीपीएससी ने एक नोटिस जारी किया। नोटिस आप यहां पर देख सकते हैं और इसमें उन्होंने बताया है कि जो ऑब्जेक्शन करने की डेट थी उसको हमने बढ़ा दिया है। तो पाँच, छः और सात, तीन दिन का समय मिला था ऑब्जेक्शन करने का, लेकिन इसे अब बढ़ा दिया गया है। अब आठ से लेकर ग्यारह सितंबर तक आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो यदि आपको किसी प्रश्न पर आपत्ति करनी थी, आपत्ति आप नहीं कर पाए किन्हीं भी कारणों से, तो आप ग्यारह सितंबर तक कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको करना होगा, लॉगिन करके डैशबोर्ड में आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऑब्जेक्शन का। कोई भी पैसा नहीं लग रहा है, तो आप आपत्ति ज़रूर करें। दूसरे के भरोसे ना बैठे रहें कि वो कर देगा तो हमारा भी हो जाएगा। जितना ज़्यादा आपत्ति होगा उतना ही सीरियसली उस प्रश्न पर बीपीएससी विचार करेगी, इसका आपको ध्यान रखना है। तो दूसरे के भरोसे ना बैठे रहें। आपको पीडीएफ वगैरह अपलोड करने हैं, साक्ष्य के साथ आपको ऑब्जेक्शन करना है। एनसीईआरटी, एससीईआरटी का पीडीएफ यूज करिएगा, क्योंकि ऑथेंटिक सोर्स होगा तो ही आपका ऑब्जेक्शन स्वीकार किया जाएगा। दूसरी परीक्षाओं में एक एक ऑब्जेक्शन के पाँच पाँच सौ हज़ार हज़ार रुपये लिए जाते हैं। बीपीएससी काफ़ी छात्रों के हित में सोच रही है, तो आपको ज़रूर ऑब्जेक्शन करना चाहिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। रिवाइज आंसर की कब तक आएगी, काफ़ी छात्र ये पूछ रहे हैं। तो ग्यारह सितंबर तक तो ऑब्जेक्शन ही हो रहा है, उसके बाद कम से कम एक सप्ताह का समय लगेगा ही लगेगा कम से कम। उसके बाद ही जाकर रिवाइज आंसर की आएगी, क्योंकि सभी प्रश्नों पर फिर एक्सपर्ट बैठेंगे, उस पर विचार करेंगे और फाइनल आंसर की जारी होगी और उसके बाद जाकर आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट के बारे में बात करें, काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि रिजल्ट कब आएगा, पहले रिजल्ट आएगा कि डीवी होगा। काफ़ी कन्फ्यूजन बना हुआ है क्योंकि माध्यमिक, कुछ माध्यमिक का डीवी हो रहा है बिना रिजल्ट निकाले, तो क्या ऐसा ही प्राथमिक में भी होगा? तो एक बयान दोस्तों आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर, जिसमें श्री अतुल प्रसाद जी ये कह रहे हैं, जो बीपीएससी चेयरमैन साहब हैं, कि हम सितंबर में ही रिजल्ट जारी कर देंगे प्राथमिक का।
डिप्लोमाधारी वालों का तो बिल्कुल रिजल्ट सितंबर में ही आ जाएगा।
अच्छा, सितंबर में ही रिजल्ट।
यस
चलिए, बहुत बड़ी बात है।
यस।
अब दोस्तों ग्यारह सितंबर तक तो ऑब्जेक्शन ही होगा, बारह सितंबर तक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का डीवी हो रहा है, नौ, दस और ग्यारह सितंबर को ऐसे बीएड के छात्र जिन्होंने डीएलएड भी किया है उनको अपने डीएलएड के डिटेल्स अपडेट करनी है। तो अभी तो यही सारा प्रोसेस हो रहा है, तो इस बीच में तो डीवी हो नहीं सकती। और प्राथमिक की डीवी में समय भी लगेगा क्योंकि यहाँ पर छात्र काफ़ी ज़्यादा हैं, पाँच लाख चौबीस हज़ार बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है। हालांकि बीएड की मुश्किलें बढ़ गई हैं प्राइमरी में, लेकिन यदि बीपीएससी ने मना नहीं किया है अपनी तरफ से तो बहुत सारे बीएड के छात्र जाएंगे डीवी कराने, हो सकता है सब लोग जाएं क्योंकि किसी को रोका नहीं गया है। तो फिर पाँच लाख बच्चों का डीवी कराना आसान नहीं होगा और सबका डीवी कराकर इसी महीने में रिजल्ट दे देना ये पॉसिबल नहीं लग रहा है फिलहाल की कंडीशन में। क्योंकि माध्यमिक, कुछ माध्यमिक में छात्रों की संख्या कम थी तो वहाँ पर पहले ही डीवी करा लिया गया, बाद में रिजल्ट आ रहा है। खबरें ऐसे भी निकल कर आई हैं सूत्रों के हवाले से कि पहले जो क्वालिफाई छात्र हैं उनका रिज़ल्ट घोषित कर दिया जाएगा, यानी कि जितने छात्र पास होंगे उनका लिस्ट आ जाएगा। ये छात्र जाकर डीवी कराएंगे, डीवी कराने के बाद फिर जाकर फाइनल रिजल्ट घोषित होगा। और इस डीवी के बाद एक और भी डीवी कराई जाएगी जब आपको नियुक्ति पत्र देना होगा। वहाँ पर एक बार फिर से सभी छात्रों का जो डॉक्यूमेंट्स है उसका मिलान किया जाएगा ताकि कोई गलत स्टूडेंट सेलेक्ट ना हो पाए। बहुत सारे लोग फर्जी तरीके से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जा रहे हैं। माध्यमिक कुछ माध्यमिक में काफ़ी लोग पकड़े भी गए, काफ़ी लोगों को जेल भी हुई है। इसी बीच ये भी खबर निकल कर आई है कि बहुत सारे जो बीएड के स्टूडेंट हैं वो डीएलएड का फर्जी तरीके से मार्कशीट बनवाने की कोशिश कर रहे हैं और जब ये करेक्शन वाला समय आएगा 9 से 11 सितंबर के बीच में, तो वो अपने बीएड को डीएलएड की मार्कशीट से अपडेट करवाएंगे। ऐसा आप बिल्कुल भी मत करिएगा, हरगिज़ मत करिएगा, नहीं तो आप पकड़े जाएंगे और फिर बाद में आपके ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी। नौकरी तो बहुत दूर की बात है, भविष्य में कभी नौकरी पाने के लायक ऐसे छात्र नहीं बचेंगे। तो ये सब गलती आप ना करें, सही तरीके से जेन्युइन तरीके से नौकरी पाएँ। नहीं तो अगर आप किसी भी तरीके से नौकरी पा भी जाते हैं, कभी भी आपकी नौकरी जा सकती है और आप जीवन भर डरते रहेंगे कि कहीं पकड़े ना जाएं, कहीं पकड़े ना जाएं। कम से कम नौकरी मिलने के बाद तो सुकून हो जाए, उसके बाद तो आदमी रिलैक्स हो जाए कि चलो अब एक नौकरी मिल गई है, अब आराम से हमें ये काम करना है। तो फर्जी चीज़ों के चक्कर में बिल्कुल ही मत पड़िएगा, ये मेरा आप लोगों से निवेदन है। बाकी देखते हैं दोस्तों फाइनलिस्ट में क्या होता है। जो ऑफिशियल न्यूज़ है वो ये है कि आंसर की के लिए जो ऑब्जेक्शन की लास्ट डेट है वो बढ़ गई है। आंसर की पर ऑब्जेक्शन लेने के बाद फिर रिवाइज्ड आंसर की आएगा और रिजल्ट और डीवी में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न अभी भी है कि पहले रिजल्ट आएगा या पहले डीवी आएगा। आदमी कुछ माध्यमिक तो पहले डीवी हुआ, बाद में रिजल्ट आएगा, लेकिन प्राथमिक में देखते हैं क्या बीपीएससी करता है। मेरे हिसाब से होना तो ये चाहिए कि जितने भी छात्र पास हो रहे हैं उनका आप रिजल्ट जारी कर दीजिए, यानी कि जो भी कैटेगरी में पासिंग नंबर है, क्वालिफाइंग मार्क्स है, उनको आप बता दीजिए। उसके बाद छात्रों को बुलाइए डीवी के लिए, जितने लोग आते हैं फिर उसके हिसाब से मेरिट के आधार पर फाइनल आप रिजल्ट जारी कर दीजिए ज्वाइनिंग के लिए, क्योंकि बिना रिजल्ट के डीवी कराना तर्क संगत नहीं लगता है, क्योंकि काफ़ी दूर दूर के बच्चे हैं जो बिहार में आवेदन किए हुए हैं, इतने दूर से एग्ज़ाम देने बच्चे गए या फिर बिना कुछ अता पता के होगा कि नहीं होगा डीवी के लिए जाना पटना मुख्यालय पर, ये थोड़ा सा छात्रों के लिए कन्फ्यूज़न पैदा कर रहा है। बाकी आगे जो भी अपडेट्स, जो भी जानकारी होगी, सूचना मैं आपको तुरंत दूंगा, आप हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.